Hello everyone, आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल लवली टीचर और मैं हूं आपकी दोस्त पवनीत कौर और स्वागत है आपका class seven science chapter three fibre to fabric के पार्ट फोर में। आज हम पढ़ेंगे activity three point four silk के बारे में, life story of silk moth के बारे में, activity three point five, three point six और थ्री पॉइंट सेवन के बारे में। तो चलो आज के इस वीडियो को बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। अब एक्टिविटी थ्री पॉइंट फोर के अंदर आप अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने सिबलिंग्स के साथ या फिर अपने क्लासमेट्स के साथ इस चीज़ पर डिबेट कर कर देख सकते हो कि क्या ह्यूमंस को ऐसी राइट्स होनी चाहिए कि वो शीप्स को रियर करें और सिर्फ वूल के लिए जो शीप्स हैं उनके हेयर को चॉप ऑफ करते रहें हर साल। बिना किसी देरी के शुरू करते हैं सिल्क के टॉपिक से। तो सिल्क फाइबर को हम एनिमल फाइबर्स भी बोलते हैं। सिल्क फाइबर को हम एनिमल फाइबर्स भी बोलते हैं। और ये हमें सिल्क फाइबर मिलता कहाँ से और इसे हम एनिमल फाइबर क्यों बोलते हैं? क्योंकि ये हमें एक वॉर्म से मिलता है जिसे हम कहते हैं सिल्क वॉर्म। क्या कहते हैं? Silk worm. और इन सिल्क वॉर्म्स की जब रियरिंग की जाती है बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में या फिर एक लार्ज स्केल पे सिल्क को ऑब्टेन करने के लिए, तो ऐसी रियरिंग को हम कहते हैं सेरिकल्चर। क्या कहते हैं? सेरिकल्चर। अब अगर आपको सिल्क के बारे में और जानना है तो आप अपनी मम्मी, दादी, नानी इन सब से पूछ सकते हो, उनके पास सिल्क की साड़ियाँ ज़रूर होंगी। आप उनसे पूछना कि वो किस काइंड का सिल्क है और कौन कौन सी साड़ी उनकी सिल्क की है। आप उन्हें टच कर कर भी देख सकते हो कि सिल्क की साड़ियाँ टच करने में कैसी लगती हैं। Life history of silk moths. तो जो फीमेल सिल्क मॉथ हैं, जो फीमेल सिल्क वॉर्म्स हैं, वो जो है अंडे देते हैं और उन अंडों के अंदर से हमें ऑब्टेन होते हैं लार्वी। क्या होता है? लार्वी। क्या? Larvae, L A R V A E. और इन लार्वी को हम क्या कहते हैं? कैटरपिलर्स या फिर सिल्क वॉर्म्स। जैसे ही ये कैटरपिलर्स या फिर जिन्हें हम सिल्क वॉर्म्स भी कहते हैं, वो जैसे ही अपनी लाइफ के दूसरे स्टेज के लिए तैयार हो जाते हैं, जिन्हें हम कहते हैं pupa. Second life stage of caterpillars और सिल्क वॉर्म्स क्या है? Pupa, P U P A, pupa. जैसे ही वो रेडी हो जाते हैं तो वो एक नेट टाइप का वीव करते हैं अपने आप। जो कैटरपिलर्स हैं वो एक नेट टाइप का वीव करते हैं अपने आप, अपने आप को होल्ड करने के लिए। और जैसे ही वो पूरा कंप्लीट हो जाता है वो उसमें एक तरीके से लटकते हैं, जिसमें उनका हेड जो है साइड टू साइड स्विंग करता है बनाने के लिए number eight, number eight type का जो है वो फिगर बनाता है अपने हेड को साइड टू साइड जो है स्विंग कर कर। और इन हेड्स की मूवमेंट्स की जो दौरान है, ड्यूरिंग these movements जो है वो एक फाइबर को बनाता है। It secretes a fibre during these movements, जिसे हम कहते हैं सिल्क फाइबर वैसे तो वो प्रोटीन से बना होता है, जो फाइबर होता है वो प्रोटीन से बना होता है, लेकिन जैसे ही उस पर एयर का प्रेशर बनता है, जैसे ही it comes with the exposure of air, जैसे ही उस पर एयर का प्रेशर बनता है तो जो है वो थोड़ा हार्डन हो जाता है और उसे ही हम कहते हैं सिल्क फाइबर। अब जल्द ही जो कैटरपिलर है वो अपने आप को पूरी तरीके से उस सिल्क फाइबर यानी कि जो प्रोटीन है उससे अपने आप को कवर कर लेता है और बन जाता है प्यूपा। क्या बन सकता है? Pupa, P U P A, pupa बन जाता है। एंड इस कवरिंग को हम कहते हैं cocoon, C O C double O N, cocoon. क्या कहते हैं? कुकून। और इसके आगे जो उसकी फर्दर डेवलपमेंट है उसमें वो एक मॉथ बन जाता है। सिल्क फाइबर का यूज़ हम सिल्क क्लॉथ को बनाने के लिए यानी कि वीव करने में यूज़ करते हैं। अब मैं आपको एक फन फैक्ट बताती हूँ। क्या आप इमेजिन कर सकते हो कि ये जो सॉफ्ट सिल्क यार्न है वो एक स्टील के थ्रेड यानी कि स्टील के धागे जितना ही स्ट्रॉन्ग होता है? अब ये जो सिल्क यार्न है वो हमें सिल्क मॉथ के कोकून से मिलता है, लेकिन जो सिल्क मॉथ है वो भी अलग अलग वैरायटी के होते हैं जो एक दूसरे से काफ़ी अलग दिखते हैं और जो वो सिल्क यार्न बनाते हैं, जो वो बनाते हैं, जो वो यील्ड करते हैं, वो भी एक दूसरे से काफ़ी अलग अलग होता है। कुछ थोड़ा बम्पी या फिर रफ होता है जिसे हम कहते हैं कोर्स, कुछ शाइनी होता है, कुछ स्मूथ होता है और भी कई इसके टाइप्स होते हैं। कुछ इसके एग्जाम्पल हैं मूगा सिल्क या फिर कोसा सिल्क या फिर तासर सिल्क। ये सब हमें अलग अलग टाइप के सिल्क मॉथ के कोकून से ऑब्टेन होते हैं। सबसे ज़्यादा कॉमन जो सिल्क वॉर्म है, जो सिल्क मॉथ सबसे कॉमन है वो है मलबेरी सिल्क मॉथ। कौन सा? Mulberry silk moth. अब इनके कुकून से जो अलग अलग कुकून है उनके जो कुकून से, ये मलबेरी सिल्क मॉथ के कुकून से हमें जो फाइबर ऑब्टेन होती है वो काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट, लशरस और काफ़ी ज़्यादा इलास्टिक जैसी होती है, जो कि अलग अलग कलर्स में डाई की जा सकती है। वैसे तो इंडिया काफ़ी अच्छे रैंक पे आता है सिल्क प्रोडक्शन के लिए, क्योंकि इंडिया में ये सिल्क रियरिंग एक काफ़ी अच्छा जो है ऑक्यूपेशन है और काफ़ी ओल्ड ऑक्यूपेशन भी है। मींस काफ़ी पहले से ये ऑक्यूपेशन चलता आ रहा है ये सेरीकल्चर का। लेकिन जो चाइना है वो पूरे वर्ल्ड में सिल्क प्रोडक्शन के लीड करता है। अब थोड़ा ध्यान एक्टिविटी थ्री पॉइंट फाइव की तरफ भी देते हैं। यहाँ पर आपको अलग अलग टाइप के सिल्क क्लॉथ के कुछ पीसेस कलेक्ट करने हैं और उन्हें अपने स्क्रैप बुक में पेस्ट करना है। पीसेस आपको किसी भी टेलर की दुकान पर आसानी से मिल जाएंगी, क्योंकि वहाँ पर तो वेस्ट पीसेस का पूरा भंडार लगा रहता है। There is a heap of waste pieces.
आप अपनी मम्मी, अप, अपनी आंटी, अपनी टीचर की हेल्प ले सकते हो ये आइडेंटिफाई करने में कि कौन सा सिल्क का टुकड़ा कौन से टाइप का है, कौन सा, या फिर या फिर वो मलबरी सिल्क है, तासर सिल्क है, कोसी सिल्क है, मूगा सिल्क है, एरी सिल्क है, कौन सी सिल्क है, आप ये अपने एल्डर्स की हेल्प लेकर पहचान सकते हो। और आप एक काम ज़रूर करना, आप आपके पास जो नेचुरल फाइबर है, नेचुरल सिल्क फाइबर है, आपको उसे आर्टिफिशियल सिल्क फाइबर से आ, का, जो है कंपेयर कर कर देखना, फिर आपको उनके टेक्सचर में जो अंतर दिखेगा ना, उससे आप समझ जाओगे कि नेचुरल सिल्क फाइबर कितनी अच्छी होती है। अब एक्टिविटी थ्री पॉइंट सिक्स में आपको एक आर्टिफिशियल सिल्क का धागा लेना है और आपको एक प्योर सिल्क का धागा लेना है और दोनों को जलाकर देखना है। ये काम करने में आप अपनी एल्डर्स की हेल्प ले सकते हो या फिर अगर आप खुद कर रहे हो तो काफ़ी ज़्यादा केयरफुल हो जाना, क्योंकि आग कोई खेलने की चीज़ नहीं है, ठीक है। तो आपको अच्छे से उन्हें केयरफुली जो है जलाकर देखना है। आप देखना उनकी स्मेल में काफ़ी ज़्यादा अंतर होगा। और अब आप वूल फाइबर का कोई धागा ले लो, उसे जलाकर देखोगे ना तो उसकी स्मेल जब हमने सिंथेटिक थ्रेड और ऑथेंटिक थ्रेड को जलाकर देखा था उसकी स्मेल जैसी होगी। आप ज़रूर फाइंड आउट कर कर देखना। एक्टिविटी थ्री पॉइंट सेवन में आपको एक सिल्क मॉथ की अलग अलग लाइफ स्टेजेस की पिक्चर्स जो है कलेक्ट करनी है और उन्हें एकदम सही सीक्वेंस में अपनी स्क्रैप बुक में किसी कार्डबोर्ड पेपर पे या फिर किसी चार्ट पेपर पे या फिर नॉर्मल पेपर पे पेस्ट करना है अपने फ्रेंड्स के साथ। ये एक गेम है, आपको बिल्कुल करेक्ट सीक्वेंस में पेस्ट करनी है और जो इसे सबसे तेज़ी से करेगा वो जीत जाएगा। आप ये गेम अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर खेलना। तो अब इसी के साथ हमारी आज की वीडियो होती है समाप्त। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। ओके बाय बाय, मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ।